नमस्कार, आप देख रहे हैं the news, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। Congress में लगातार इस्तीफे का दौर जारी है। बड़ी खबर इस वक्त की, लोकसभा चुनाव से पहले राम मंदिर का न्योता ठुकराने के कारण कहा जा रहा है कि Congress के दिग्गज नेता और विजापुर से विधायक C. J. Chavda ने Congress को कह दिया अलविदा। इस वक्त की ब्रेकिंग News आप देख रहे हैं। अब मैं आपको बता दूं, ये दूसरा इस्तीफा है और गुजरात चुनाव में बम्पर BJP की प्रचंड लहर चली थी, आपको याद होगा, और Congress को केवल सत्रह सीटें मिली थी। सत्रह सीटों में से अभी पिछले दिनों ही चिराग पटेल का इस्तीफा था। चिराग पटेल के बाद आज C. J. Chavda जी आ गए, दो दिग्गज नेता। बता दें आपको, इन्होंने Amit Shah के खिलाफ भी चुनाव लड़ा है, बहुत बड़े चेहरे हैं और कानून के बहुत अच्छे जानकार रहे हैं C. J. Chavda.
आज मैंने Congress पार्टी से पार्टी में से इस्तीफा दे दिया है। इस्तीफा देने की वजह यह है कि पच्चीस सालों से मैं Congress पार्टी में एक कार्यकर्ता के नाते काम कर रहा हूँ और मैंने अभी तक कल कल रात तक मेरे कॉन्स्टिट्यूएंसी में भी काम किया है और Congress पार्टी में भी काम किया है, लेकिन आज सुबह में मैंने इस्तीफा दे दिया है। वजह मैं अभी नहीं बता सकता हूँ, लेकिन वजह ये है कि जब पूरे देश में, पूरे देश की जनता, पूरे देश के लोग आज राम मंदिर की प्रतिष्ठा होने वाली है बाईस जनवरी को, तो लहर चली है, आनंद की लहर चली है, तब ये लहर में भागीदार होने के वजह होना चाहिए सभी पार्टियों का, सभी नेताओं का। लेकिन इस पार्टी ने जो रवैया आजमाया है उनसे मैं भी नाराज हूँ और Congress पार्टी के अनेक नेता नाराज, वो तो नाराजगी है ही, लेकिन गुजरात के दो दिग्गज नेता नरेंद्र भाई Modi और Amit Shah, और खास करके नरेंद्र भाई Modi जब प्रधानमंत्री है तब विश्व नेता के रूप में उभर रहे हैं, तो वो जो का, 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 कामकाज और जो कार्यवाही कर रहे हैं वो कार्यवाही और कार्य प्रणालिका में हमको साथ देना चाहिए, लेकिन Congress पार्टी में रह के मैं साथ दे सकता नहीं था, इसलिए मैंने रिजाइन कर दिया। मेरे कॉन्स्टिट्यूएंसी में जाके Congress पार्टी के सभी नेता जो आज मेरे साथ आए हुए हैं उनको लेके मैं पूरी कॉन्स्टिट्यूएंसी में जाऊंगा, मेहसाणा डिस्ट्रिक्ट के लोगों को मिलूंगा और वो बताएंगे कि आप पार्टी BJP में ज्वाइन हो जाओ, तब सोचूंगा।
अच्छा, Congress.
C. J. Chavda अपने प्रदेश में अध्यक्ष भी रह चुके हैं Congress के। और बता दें आपको, एक बड़ा नाम जिन्होंने इस बार भारी BJP की लहर में अपनी सीट को बचाया था, तो सोच लीजिए कितना बड़ा जनाधार होगा और जमीनी स्तर पर अच्छी पहचान होगी C. J. Chavda की। और C. J. Chavda ने Congress को कह दिया अलविदा, टाटा बाय बाय हो गया इनका। लगातार राम मंदिर को देखने के बाद हम देख रहे हैं दर्शकों कि Congress में इस्तीफे का दौर ताबड़तोड़ तरीके से जारी है। Congress पार्टी को यह बात समझ में नहीं आ रही है, लेकिन ये बात अब दूर तलक जाएगी। Congress के लगातार विकेट्स गिर रहे हैं। हालांकि इन्होंने नहीं कबूला है कि राम मंदिर के न्योता ठुकराने के कारण मैं नाराज था। अभी अभी इन्होंने विधानसभा अध्यक्ष को अपना इस्तीफा सौंपा है। बता दें आपको, अब केवल पंद्रह विधायक गुजरात चुनाव में बचे हैं। गुजरात की सीट पर केवल Congress के पंद्रह दिग्गज नेता बचे हुए हैं और BJP लगातार वहां पर, आपको पता ही होगा कितना बड़ा BJP का जनाधार है। अब शुक्रवार को इन्होंने अपना इस्तीफा दिया है। Congress में हलचल मच गई है, Congress में लगातार विकेट्स गिर रहे हैं। Congress पार्टी को मजबूत करना होगा जड़, और जड़ कैसे मजबूत करे? अंधाधुंध तरीके से ये बात का निर्णय ले लिया कि BJP आर एस एस के प्रोग्राम के कारण हम प्राण प्रतिष्ठा में नहीं जाएंगे। एक बार भी नहीं सोचा कि मंदिर तीर्थ क्षेत्र ने, वो ट्रस्ट ने उन्हें इन्विटेशन दिया है, और अगर आपने नाराज किया तो केवल एक देश हिंदुओं का, आपके हिंदू तो नाराज हो जाएंगे और बहुसंख्यक समाज को रहकर दूर कर कर आप कहां तक टिक पाएंगे? आप देखिए विधायकों का इस्तीफा जारी है। बता दें आपको, बहुत बड़ा झटका माना जा रहा है, BJP में शामिल हो सकते हैं C. J. Chavda. कुछ दिन पहले ही खंबात के विधायक चिराग पटेल ने भी इस्तीफा दिया था। ऐसे में चावड़ा के इस्तीफे से गुजरात Congress में हलचल मच गई। गुजरात Congress में टेंशन बढ़ी, बड़ी खबर, गुजरात टेंशन गुजरात Congress में टेंशन बढ़ गई है। और बता दें आपको, एक सौ बयासी में से केवल सत्रह सीटों पर ही Congress ने जीत दर्ज की थी। ऐसे में दो विधायकों की विकेट गिरना यह बहुत बड़ी संख्या मानी जा रही है। केवल आपके पास पंद्रह बचे हैं। अब कौन है C. J. Chavda, आपको बताते हैं। C. J. Chavda इक्यावन वर्षीय है, गांधीनगर के मूल निवासी हैं C. J. Chavda जी। और चावड़ा पेशे से वेटनरी सर्जन हैं और कानून के भी जानकार हैं और Congress के भी नेता हैं। वेटनरी सर्जन, कानून के जानकार और Congress नेता, सोचिए मतलब एक अच्छे खासे पढ़े लिखे ये नेता थे Congress के। उन्हें गुजरात में जमीन से जुड़ा नेता माना जाता रहा है। बता दें आपको, वो गुजरात Congress कमेटी के अध्यक्ष भी रह चुके हैं, जैसा मैंने आपको पहले बताया। साथ ही गुजरात Congress के वरिष्ठ नेताओं में चावड़ा की गिनती होती रहती है। चावड़ा ने Amit Shah के खिलाफ भी चुनाव लड़ा है। वो गांधीनगर जिला कमेटी के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। साथ ही बता दें आपको, गुजरात की राजनीति में C. J. Chavda अच्छी पकड़ रखते हैं। आपको मैं बता दूं, एक तो गुजरात Modi जी का गढ़, प्रधानमंत्री Narendra Modi का गढ़ है। आप वहां पर दर्शक जो देख रहे हैं वो लगातार जाते भी रहते होंगे और जनता से जब आप बात करिए तो वहां पर प्रधानमंत्री के अलावा कुछ सुनना नहीं चाहते हैं। और हमने देखा कि सातवां प्रचंड बहुमत मिला था, मतलब एकदम रिकॉर्ड तोड़। इस बार तो रिकॉर्ड तोड़ हो गया, पहले भी हुआ है गुजरात में, लेकिन इस बार गजब का हुआ, BJP ने कमाल किया था इस बार। और जैसे कर्नाटक में Congress ने BJP को हराया, तो गुजरात में भी बहुत अच्छे खासे Congress को हार का सामना करना पड़ा था। लेकिन कर्नाटक चुनाव फीकी पड़ गई, गुजरात में प्रचंड बहुमत मिला था। तो देखिए यहां पर अगर हम बात करें कंपैरेटिव तरीके से, तो गुजरात चुनाव में जो हमने देखा BJP की लहर, इसके वजह से वहां पर Congress की पकड़ उसी वक्त कमजोर हो गई थी। और अब तो राम मंदिर का मुद्दा आ गया। राम मंदिर के मुद्दे के बाद Congress पार्टी में अंदरूनी कलह जारी है। और बता दें आपको, पार्टी के शीर्ष नेतृत्व में ये बात का पता नहीं चल पा रहा है कि हमने अपने नीचे स्तर के नेताओं को नाराज किया तो हम खुद नहीं बचेंगे। अगर आप आला कमान हैं, अगर आप शीर्ष पर बैठे हैं, तो आपको छोटे मोटे नेताओं को, बड़े नेताओं को साथ लेकर चलना है। हमने देखा BJP में ये बात है, लेकिन Congress में नहीं है। Congress में अंतरकला हमेशा आपने देखा होगा दर्शकों बाहर आता रहता है।
जो राम का नहीं वो काम का नहीं, ये कहकर हजारों कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने इस्तीफा दिया। राजस्थान के कोटे से हमने वो दृश्य देखा। कोटे से देखने के बाद मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश के किस तरीके से मध्य प्रदेश में इस्तीफा हुआ बड़े कांग्रेस लीडर का, आनंद शर्मा जी का। और देखिए मध्य प्रदेश में आनंद शर्मा ने अड़तालीस सालों तक कांग्रेस को सर्व किया था। आप कड़ी जोड़ेंगे, हर प्रदेश से कांग्रेस के दिग्गज नेता इस्तीफा दे रहे हैं राम मंदिर के कारण, और ये बात कांग्रेस को खाई जा रही है, लेकिन कांग्रेस इस बात पर एक भी चिट्ठी नहीं लिख रही है, कुछ नहीं बोल रही है। बता दें आपको, राम मंदिर का न्योता तुरंत ठुकराया गया था। ये भी नहीं बोला गया था कि हम बाईस के बाद जाएंगे। बाद में जब अकल ठिकाने आई, नेताओं को लगा कि हम हिंदू समाज को तो नाराज कर देंगे, गर्त में चले जाएंगे, तो कह रहे हैं बाईस के बाद जाएंगे, तेईस को जाएंगे, चौबीस को जाएंगे, पच्चीस को, मतलब अपनी बातें बना रहे थे। शशि थरूर ने भी बोला, अब हालांकि वो स्मार्ट नेता है, वो जानते हैं कैसे बात करनी है। शशि थरूर ने बोला कि अभी इसको राजनीतिक बनाया जा रहा है तो इसलिए हम नहीं जा रहे, बाद में हम जाएंगे। खैर, ये तमाम बातों के बाद दर्शकों आप देखिए, कांग्रेस पार्टी उस खाई को नहीं भर पाएगी, क्योंकि राम लहर है, राम राज्य की लोग बात कर रहे हैं, और उस बीच आप अगर बोलेंगे कि हम मंदिर नहीं जाएंगे तो ये कितना बड़ा नुकसान कांग्रेस को दे चुका है, हमने देख लिया इस्तीफों के दौर के बाद। आपको बता दें, चावड़ा गुजरात के बड़े नेताओं में शामिल थे। चिराग पटेल के बाद ये बड़ा इस्तीफा माना जा रहा है। और बता दें आपको, चावड़ा पहली दो हज़ार सत्रह में गांधीनगर नॉर्थ सीट से जीतकर विधायक बने थे, तो बड़ा नाम है, कोई छोटा मोटा नाम नहीं है, इसी वजह से खबरें ज्यादा इनकी फैल रही हैं। C. J. Chavda की इक्यावन वर्षीय हैं, कानून के अच्छे जानकार हैं और सर्जन भी रह चुके हैं। अब ऐसे में मैं आपको बता दूं, इनकी उम्मीद BJP से बढ़ गई है। वैसे भी हमने देखा कि मध्य प्रदेश हो जाए, राजस्थान हो जाए, हर जगह कांग्रेस के दिग्गज नेताओं का इस्तीफा इस बात से बोलकर दिया जा रहा है कि राम मंदिर जो राम का नहीं है वो राज्य का क्या होगा, वो देश का क्या होगा। बड़ा मन आहत है, दुखी है, कांग्रेस के नेता दुखी हैं। Acharya Pramod Krishnam ने कह दिया कि कांग्रेस पछतावा कर ले, अभी भी टाइम है, अपने विचार पर पुनर्विचार करे। क्या बोल के गए हैं आप सुन लीजिए Acharya Pramod Krishnam को, प्रियंका गांधी के राजनीतिक सलाहकार हैं, ऐसा नहीं कि BJP में आ रहे हैं, लेकिन अपनी बात रखते हैं। कह रहे हैं राम जी का अयोध्या, राम जी का की वजह से हम हैं, सनातन की पहचान राम जी से है, भारत की पहचान राम जी से है, तो राम को ठुकरा कर हम कहाँ जाएंगे। ये क्या कर रहे हैं कांग्रेस के नेता? कांग्रेस के नेताओं को उन्होंने बैताल तक करार दे दिया। राम Acharya Pramod Krishnam ने कांग्रेस के नेताओं को बैताल तक कह दिया कि कुछ नेता हैं जो राम को नहीं मानते अस्तित्व को। बड़ा शर्म की बात है, दुख की बात है, मुझे दुख होता है। और बता दें आपको, पीठाधीश्वर वो हैं, और जिस तरीके से यहाँ पर कांग्रेस नेताओं का इस्तीफा है, ये दिखा रहा है लोकसभा चुनाव से पहले ये पहला विकेट नहीं, ये बहुत बड़ा विकेट कांग्रेस पार्टी का गिरा हुआ है। और राजनीति में अयोध्या धाम इनको विकेट दे गया। अयोध्या नगरी भगवान राम की, भगवान राम के नाम पर रुष्ट होने वाले नेता आज अपना यहां पर झेल रहे हैं, इस्तीफों का दौर झेल रहे हैं। और सबसे बड़ा नुकसान इसमें सोनिया गांधी, Rahul Gandhi और मल्लिकार्जुन खड़गे का होने वाला है। मल्लिकार्जुन खड़गे जो अध्यक्ष बनकर बैठे हैं, उन्हें ये बात पता नहीं चल पा रही है, लेकिन उनको आने वाले समय में इस तरीके से डेंट से बचना होगा और अगर नहीं बचेंगे तो ये बात आगे तलक जाएगी। लेकिन ये बहुत बड़ा झटका माना जा रहा है और सूत्र बता रहे हैं कि अयोध्या ही ये टॉपिक हो सकता है कि अयोध्या में राम नगरी को ठुकराने की वजह से Congress पार्टी का इस्तीफा ये लगातार जारी है। अब आपकी राय क्या है? क्या आपको भी लगता है कि आने वाले समय में लोकसभा चुनाव से पहले Congress के आधे नेता राम मंदिर से खफा होकर इस्तीफा दे देंगे? कमेंट ड्रॉप करें। शुक्रिया आपका।